नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका होस्त अनेजर और सैमसंग ने 2018 में पेटेन कर दिया है एक नया फोल्डेवल स्क्रीन वाला डिजाइन जो बहुत जल्दी लाँच हो जाएगा सैमसंग अभी काम कर रहा है OLED फोल्डेवल टेकनलोजी के उपर जो एम करता है फुली फ्लेक्सिबल फोन को लाँच करने के लिए और दोस्तो सैमसंग ने इसमें बहुत अच्छे प्रोग्रेस भी कर लिये हैं इन्होंने दूसरी कंपनियों से ज़्यादा बड़ा इंवेस्टमेंट किया है OLED टेकनलोजी में जिसका रिजल्ट ये निकला कि सैमसंग के पास बैस फेसलिटी है डिजाइन और प्रोडियूस करने की OLED स्क्रीन जो सप्लाइ करता है एपल जैसी बड़ी कंपनियों को भी सैमसंग अब बहुत सालों से काम कर रहा है फोल्डेवल स्क्रीन के कॉंसेट में और ये अपने बहुत सारे लॉंच इवेंट में फोल्डेवल स्क्रीन का प्रोटोटाइप भी डिमोंस्रेट किय अगर मैं शॉर्ट में समझाओ दोस्तों तो हम बहुत सालों से सुनते हा रहे हैं ये टेकनलोजी के बारे में और हमें हर बर यही लगता था कि ये टेकनलोजी अब रिलीज हो जाएगी और हमने अभी तक इस उमीद को सकार होते वें नहीं देखा है लास्ट येर हमें ऐसे रूमर्स आये थे कि सेमसंग न्यू डिवाइस के उपर काम कर रहा है जिसका नाहम है गेलेक्सी एक्स जो दुनिया का सबसे पहला फोन भी कहलाएगा फोल्डेवल स्क्रीन के साथ इस फोन का लाँच एक्सपेक्टेट टाइम ता 2017 पर दोस्तों अब ऐसा लगता है कि ये 2018 2018 में लाँच होगा साथ ही साथ जैसे सेमसंग अपने कॉंसेट को लेकर पब्लिकली मीडिया में है उसी तरह दोस्तों लास्ट ये दूसरी डाइवल कंपनी मेली चैनिस कंपनी जिसमें फैलो कोरियन कंपनी एलजी भी शामिल है सेम कॉंसेट शोकेस किये और उसका प्रोट स्टार्ट कर दिया है बहुत जल्दी अपने यूनिट कर लेगी इनों ने यह भी स्टेटमेंट दिया उन्हें बस एक बैटर मेकनीकल डिजाइन की जरूरत है जो कंजूमर रैडी डिवाइस बना सकते अपने सबसे लेटेस संग टीव कावव में फोल्डेबल त्रीन का आता है दोस्तों कि सेमसंग क्या लॉंच कर पाएगी गेलक्सी एक्स के अपने प्रोजेक्ट को 2018 में पर क्या सच में हम देख पाएंगे फोल्डेबल स्क्रीन डिवाइजेस को दे दीजिए आपके सुझाओ कमेंट सेक्शन में और अगर वीडियो पसंद आई तो दोस्तों फड़ा फड़ जाके लाइक मार दीजे और अगर आप चैनल में नए है तो नीचे सब्सक्राइब बटन दबाके मुझे सब्सक्राइब कर लीजे क्योंकि मैं ऐसी वीडियो हर बार लाता रहता हूं तो चलिए दोस्तों अब मैं जा रहा हूं मिलता हूं मैं आपको अगली वीडियो में